दोस्तों, आप देख रहे हैं sundar bihar। आज sunday है और मैं हाजिर हूं sunday comment box लेकर के। मछली के शिकार से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल है जो sundar bihar channel के ऊपर कमेंट में आता है, हम कोशिश करते हैं उसी दिन जवाब देने के लिए। अगर कोई सवाल ऐसा है जिसको समझाने के लिए समय चाहिए तो उसको हम comment box में शामिल करते हैं ताकि हमारे व्यूअर को अच्छा से समझ में आ सके। तो चलिए दे-, दोस्तों देखते हैं आज का पहला कमेंट किनका है। पहला कमेंट है अनवर मासूमी कादरी के तरफ से। लिखते हैं कि नमस्कार सुंदर भाई, मेरा एक सवाल है, snake head मुर्रल मछली कहाँ रहती है और उसका पता कैसे चले, snake head मछली किस जगह पे रहती है। देखिए सर, snake head मछली यानी garai मछली या सौरा मछली जो है नदी में, तालाब में, डैम में हर जगह रहता है। ये मछली हर जगह पाई जाती है, लेकिन कहाँ पर आप शिकार करेंगे तो ज़्यादा मिलेगा, तो नदी के अंदर, तालाब के अंदर, ऐसे जगह पे ये मछली आपको बड़ी मछली या छोटी मछली मिलेगी जहाँ पर थोड़ा घास हो और थोड़ा सा साफ जगह हो। नदी में भी यही हाल है और तालाब में भी, नहर में भी ये मछली ऐसे ही मिलेगी। इसको शिकार करने के लिए आपको ऐसे जगह पर ही चारा डालना पड़ेगा। ग्राउंड बेट में आप अभी सर्दी का मौसम है तो बेहतर रहेगा कि मछली का छोटा-छोटा टुकड़ा करके डालिए, थोड़ा सा डालिए, ज़्यादा नहीं, और Fishing hook डालिए। डालने के बाद से शिकार कीजिए। जब मछली लगना कम हो जाए फिर आप चारा डालिए। तो दो तीन जगह आपको चारा डालना पड़ेगा और जगह बदल बदल के शिकार कीजिएगा तो बेहतर शिकार होगा snake head या garai मछली। इसके साथ में अगर धूप निकला हुआ है, सर्दी के मौसम में धूप निकला हुआ है, तो आप जिंदा pothiya मछली का इस्तेमाल कीजिए। Fishing hook जो है ऊपर रखिएगा, मतलब बबलर लगाइएगा तो एक फीट से ज़्यादा गहराई नहीं दीजिएगा अगर मछली जिंदा है तो, तब जाके बेहतर शिकार होगा आपका। अगर मछली मरी हुई है, उसका पीस आपने लगाया है, तो फिर आपको Fishing hook जो है वो पानी के अंदर ज़मीन पर बैठाना पड़ेगा, क्योंकि सर्दी में मछली नीचे रहती है, तब जा कर के snake head का शिकार होगा। आप ये तरीका तालाब में, डैम में या नदी में हर जगह इसी तरीक़ा से आप शिकार करेंगे। Thank you sir. अगला कमेंट है अजीत कुमार की तरफ से। लिखते हैं कि सर, जिस नदी में पाँच से लेकर आठ फीट तक पानी है उसमें bowal मछली का शिकार सर्दी में कैसे करूं? देखिए सर, ऐसे जगह पर शिकार करने के लिए आपको ऐसे जगह का चुनाव करना पड़ेगा जहां थोड़ा घास हो या खरपतवार हो, क्योंकि साफ पानी है और पानी कम है तो मछली घास के अंदर छिपी रहती है। इसके लिए आपको ज़रूरी है कि ज़िंदा मछली चाहिए, mirgal machhli होगा तो बेहतर है और बढ़िया रिजल्ट भी मिलता है। मैं दो तीन दिन पहले एक वीडियो अपलोड किया हूँ, आप उस वीडियो में देखिएगा, मैं मछली को प्रैक्टिकल Fishing hook में लगा कर दिखाया हूँ। पानी का टॉप लेवल है, उसके ऊपर मछली में यानी ऊपर की तरफ मछली ज़िंदा चलती रहना चाहिए। अगर आप बबलर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो बबलर आप बबलर से Fishing hook जो है एक फीट के दूरी पर होना चाहिए ताकि मछली ऊपर ही चलती रहे। तो इससे क्या होता है कि बड़ी bowal मछली है ना, अपना शिकार देख करके जल्दी आकर्षित होती है और कम समय में आप ज़्यादा शिकार कर पाएंगे। अगर आपके पास मरी हुई मिर्गल मछली है तो उसको छोटा-छोटा टुकड़ा करके Fishing hook लगाइए और उसको पानी में डालिए। बबलर का इस्तेमाल नहीं कीजिए, बल्कि ऐसे तर, इस तरीक़ा से आपको Fishing hook पानी में फेंकना है कि आपका Fishing hook पानी में नीचे जा कर के बैठ जाए, तब जा कर के आप शिकार करेंगे। लेकिन यहाँ सावधान आपको रहना पड़ेगा कि मछली जब आपका चारा लेकर के भागे तो वो घास में आपका Fishing hook नहीं फंसा दे। इसके लिए आप अलर्ट रहिएगा, तब जा कर के आप बेहतर तरीके से शिकार करेंगे। Thank you sir. अगला कमेंट है जिशान खान की तरफ से, लिखते हैं कि सर ये मछली ही हमें परेशान करती है Baam machhli मारने में। दोस्तों मैं एक वीडियो अपलोड किया था, कौआ machhli ka chara बताया था, तो इन्होंने कमेंट किया है कि कौआ मछली जो है हमें Baam machhli को शिकार करने का टाइम में परेशान करती है, इसे भगाने का उपाय बताएं। तो देखिए सर, हम उसको भगा नहीं सकते हैं, पानी के अंदर है, हम चारा में अपना बदलाव कर लेंगे। चारा आपको जो केचुआ आपने इस्तेमाल किया है, अगर केचुआ आप इस्तेमाल किया है तब तो ये मछली परेशान करेगी, लेकिन अगर मछली का आपने टुकड़ा इस्तेमाल किया है, जो डेढ़वा मछली होती है या pothiya मछली होती है, उसका छोटा-छोटा टुकड़ा आपने Fishing hook में इस्तेमाल किया है तो ये मछली ज़्यादा परेशान नहीं करेगी। अगर फिर भी परेशान करती है तो आपके पास विकल्प में एक चीज़ है कि आप 10-15 छोटा-छोटा टुकड़ा कर लीजिए, मछली का 10-15 छोटा-छोटा टुकड़ा करके पहले पानी के ऊपर डाल दीजिए। डालने से ये होगा कि ये मछली आएगी यहाँ पर, एक बार अपना चारा खाएगी। इस मछली को जिंदा मछली ज़्यादा पसंद है, तो वो जब मरा हुआ मछली इस तरीके से उसको मिलेगा तो एक बार वो चखेगी और फिर वो एरिया छोड़ करके चली जाएगी। यही उपाय है। इसी तरीके से हम लोग इसको भगाते हैं, Baam machhli का शिकार करते हैं। आप चाहिएगा कि हंड्रेड परसेंट भाग जाए तो ऐसा नहीं होगा, वो बार बार वापस आएगी। लेकिन अगर छोटा मछली का आपने टुकड़ा लगाया है तो जो एक बार वो मछली खा ली है तो दोबारा नहीं खाएगी। इस तरीक़ा से आप Baam machhli का शिकार करेंगे, कौआ मछली परेशान नहीं करेगा। दूसरी मछली है जो, वो भी परेशान नहीं करेंगे क्योंकि बहुत चारा छोटा-छोटा रहेगा। Okay sir, thank you. अगला कमेंट है अनुज वर्मा की तरफ से, लिखते हैं कि सर्दी के सीजन में मांगुर machhli ka chara और चराई बताइए प्लीज़। दो प्रकार का चारा और चराई बताइए। देखिए सर, एक पहले चारा बता रहा हूँ, ये ज़्यादा सक्सेस से ज़्यादा कामयाब है। आपको मांगुर मछली का शिकार करने के लिए अगर एक किलो दो किलो से बड़ी, मतलब वज़न में एक किलो आधा किलो से मतलब ऊपर है, दो किलो तीन किलो की मांगुर मछली है, तो इसके लिए आपको जिंदा snake head fishing hook में लगाना पड़ेगा।
जिंदा snake head से मतलब garai machhli जिसको हमारे तरफ बोलते हैं वो, अगर आपने इसका इस्तेमाल किया है तो मांगुर मछली को आप दिन को भी शिकार कर सकते हैं, रात को भी। लेकिन अगर आपके पास snake head मरी हुई है तो फिर आप उसका छोटा छोटा टुकड़ा करके Fishing hook में लगाइए, लगा करके शिकार कीजिए। इस तरीक़ा से आप रात को भी शिकार करेंगे। लेकिन अगर ज़िंदा मछली है तो ज़्यादा बेहतर रिजल्ट आता है, इसलिए हम सलाह देते हैं कि आप ज़िंदा snake head का इस्तेमाल कीजिए। ओके दोस्तों, वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है। Sundar Bihar देखने के लिए धन्यवाद। Thank you, शुक्रिया।